Hello Everyone, Aaj की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Zincovit Tablet के बारे में, जो कि इस टैबलेट का यूज़ बहुत ज़्यादा शारीरिक कमजोरी, खून की कमी जैसी शिकायतों में इसे इस्तेमाल किया जाता है। तो इसके और भी बहुत से पर्पज़ों में इसे इस्तेमाल करते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Zincovit Tablet के बारे में, इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, कौन कौन से पर्पज़ों में यूज़ किया जाता है, क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Zincovit Tablet, जो कि पंद्रह टैबलेट की पैकिंग होती है, एपेक्स कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है, नब्बे रुपये इसका प्राइस है। इसका प्राइस फ्लक्चुएट होता रहता है। इसमें आपको multivitamin, MultiMineral और Grape Seed Extract जैसे काफ़ी अच्छे अच्छे कॉम्बिनेशन मिल जाते हैं, जैसे कि magnesium, zinc, vitamin B five, vitamin B two, vitamin B one, B six, vitamin A, folic acid, iodine, biotin, copper, selenium, chromium, vitamin D three, vitamin B twelve, जो कि यह सभी कॉम्बिनेशन मिलकर काफ़ी अच्छा इफेक्ट देने को काम करती है, बॉडी में बहुत ही कारगर होता है। बात करें इन कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, तो जैसे कि जिंक ब्रेन में ज़रूरत होती है, तो यह नर्वस सिस्टम से जुड़ी शिकायतों को दूर करने के लिए स्ट्रेस, डिप्रेशन, एंजाइटी जैसे शिकायतों में जिंक काफ़ी कारगर होता है। इसके अलावा मैग्नीशियम है, जो कि एक तरीके का बहुत ही अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है। इसका इस्तेमाल हड्डियों और मांसपेशियों को मजबूती करने के लिए और शरीर में नर्व फंक्शन को इम्प्रूव करने में काफ़ी कारगर होता है। इसके साथ ही साथ जो अगला कॉम्बिनेशन है विटामिन बी फाइव, जो कि इस कॉम्बिनेशन को पैंथोनिक एसिड भी कहा जाता है और डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करने के लिए और आरबीसी काउंट को इम्प्रूव करने के लिए, स्ट्रेस और शारीरिक कमजोरी को दूर करने के लिए पैंथोनिक एसिड का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा विटामिन बी वन है, जो कि थायमिन कहा जाता है, यह मेंटल स्ट्रेस के लिए काफ़ी कारगर होता है। विटामिन बी सिक्स है, जिसे पायरिडॉक्सिन की कहा जाता है और यह हीमोग्लोबिन काउंट, आरबीसी काउंट और बॉडी में जो भी टॉक्सिसिटी होती हैं उनको यह बाहर निकालने में कारगर होता है। फॉलिक एसिड जो कि प्रेग्नेंट लेडी होती हैं या जो व्यक्ति ज़्यादा शराब पीते हैं उनमें फॉलिक एसिड की डेफिशिएंसी बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है, तो उन सभी कंडीशनों में एनीमिया हो जाता है, तो, तो इसे खून की कमी एनीमिया को क्योर करने के लिए फॉलिक एसिड का इस्तेमाल करते हैं। आयोडीन जो कि गाइटर के पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है। बायोटिन जो कि बालों से जुड़ी समस्या होती है, बालों झड़ने की समस्या होती है, बहुत ज़्यादा बाल टूटते हैं, ड्राइनेस रहती है, वीक होता है बाल, तो उन सभी पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा विटामिन डी थ्री है, जो कि हड्डियों की मजबूती के लिए काफ़ी कारगर होता है। रिकेट्स, ऑस्टियोपोरोसिस, जोड़ों में दर्द होना, तो उन सभी कंडीशनों में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। विटामिन बी ट्वेल्व है, जो कि साइनोकोबालामिन कहा जाता है और यह खून की कमी, डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करना, मांसपेशियों, नसों की कमजोरी हो जाती है, तो उन सभी कंडीशनों में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है विटामिन बी ट्वेल्व। तो इन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल करते हैं Zincovit Tablet का, जो कि इसे मल्टीपल पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं, इनके यह फ़ायदे हैं। बात करें इस दवा का क्या डोज है, तो आप इसे दिन में एक से दो बार इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो दो टैबलेट इस्तेमाल कर सकते हैं, पर यह नॉर्मली एक ही टैबलेट इस्तेमाल किया जाता है। खाना खाने के बाद रात को सोते वक्त ताज़े पानी के साथ इस, इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरीके से आप इसे इसका डोज ले सकते हैं। इसका डोज का कंफर्मेशन डॉक्टर की देख रेख में भी कर सकते हैं और इसका इस्तेमाल डॉक्टर के कंसल्ट के बाद करें तो काफ़ी अच्छा रहेगा। साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो अगर आपको सूट नहीं करता है तो वॉमिटिंग, सर में दर्द, भूख ना लगना, चेहरे पे सूजन होना, पेट में दर्द होना, जोड़ों में दर्द होना, विजन में प्रॉब्लम होना, एक चीज़ें दो बार दिखनी, इस तरीके की समस्या हो सकती हैं। किसे नहीं लेना है? Pregnant lady, breast feeding mother, किसी प्रकार का आपको क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में आपको कोई भी मेडिसिन कोर्स चल रहा है, किडनी, बीपी, शुगर, थायराइड के पेशेंट है तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें। तो यही था Zincovit Tablet के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.